नमस्कार मैं हूं नरेश शर्मा और आप देखना है दैनिक दिल्ली न्यूस चलिए रुख करते हैं आज की बड़ी ख़वर का स्टैची ओफ यूनिटी छेत्र को लूटने के लिए अग गुजरा सरकार ताना साही पर उतराई है समाजिक नयाय आदिवासे अधिकार, मानव अधिकार कारे करता, केवरिय छेत्र को अपनी करम भूमी बनाने वाले और आदिवासियों में सिख्षा की भूब जगाने वाले लखन भाई मुसाफिर को नर्मदा जिला प्रसासन ने तड़ी पार कर दिया है बड़े दुख्ती बात है कि आज सच्चे समाज सेवक को तड़ी पार किया जा रहा है जिसकी हम सभी आदिवासी कड़ी निंदा करते हैं गुजरात सरकार आदिवासियों के लिए आवाज उठाने वालों को तड़ी पार कर रही है यह सरकार भारतिय सम्विधान और कानून वेवस्था का अपमान कर रही है जूटे आरोप लगा कर सच्चे समाज सेवक को तड़ी पार करना कायरता पूर्ण है गुजरात के नर्मदा से अनीस खान बलूची की रिपोर्ट अदमिये उसको आज तड़ी पार का ओडर हुकम दिया है उसके लिए काफी गाउवाले और उनके समर्थन में इधर आये हुए उनके साथ के संस्ता वाले कुछ भाई से पुचने का प्रयास करते है किस आदार और किस गुना में लखन भाई को तड़ी पार गया जाता है लखन भाई जब इस विस्तार में काम कर रहे हैं तो सरकार को क्या तक्रीब है हमें मालूम नहीं लेकिन वो लोग जागरुती का काम बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं लोगों में उसकी चाहना है और उनके उपर जो आरोप है वो इस तरह के घंबिर है कि अगर इतने साल से लखन भाई ये सब कर रहे हैं तो क्या सरकार सो रही थी? क्या पुलिस सो रही थी? और आज ही ये छे महीने में या चार छे महीने में उनको कैसे तड़िपार किया जा सकता है और जो भी आरोप लगाए है वो बेक बिलकुल गलत है कई लोग उसके लिए आंसुसा रहे है लोगों के दिल में उनके प्रतिच चाहना है वो हमेशा के लिए यहां रहे इस विस्तार में उसके विस्तार का भला चाहे ऐसे लोगों को अगर वो सरकार भार निकाल देगी या उसको तड़िपार कर देगी तो लोग कैसे यहां रह पाएंगे उनके भले के लिए कौन जियेगा और यहां के जो लोग है उनके दिल में जो भावना है लखनगाई के प्रती वो उनको चाहती है कि यहां रहे और सरकार चाहती है या पुलिस चाहती है कि वो निकल जाए मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर इस तरह से अन्याय की प्रक्रिया चलेगी तो लोगों को न्याय कैसे मिलेगा उनके जो गवाई है शाक्षी है उनको भी सुना नहीं गया उनके उपर जो भी आरोग है वो भी बेबुनियादे वो लड़ाई जगड़ा करते हैं वो लोगों क खुनखार डाकू जैसे लगते हैं ऐसे आरोप उनको लगाए हुए है जिस वक्ति को तड़ीपार का हुकम दिया है सरकार ने वही मौझूद है हमारे साथ लखन भाई मुसापिर इनका क्या कहना है आईए हम सुनते हैं लखन भाई से खुद उनकी जवानी लखन भाई आज हुकम दिया है तड़ीपार का किस आधार पे और किस मक्सद से आपकी गतिवीदी ऐसी तो हमको मालूम पढ़ा है कि आपकी ऐसी कोई गतिवीदी आप तो श्रीप गरीब आदिवासियों के हित की बात कर रहे हो आपका उसके बारे में क्या कहना है कि आए पिछले साथ साल से यहां जो चल रहा है कि लोगों का जमीन का मुद्दा है कि जो कॉलोनी बनाने के लिए जमीन ली गई थी और जो निगम ने कभी इस्तेमाल नहीं किया तो वो जमीन हमें वापस दो और कह रहे थे कि के का पहले तो सुनरे के टूरिजम के लिए बहतर गाम के जो एक का सब्सकार के साथ सामने बात रखी सरकार में सवाथ किया और बाद में धीरे धीरे ऐसा हुआ कि यहां डैवलोप्मेंट के नाम पे जो बना तो अभी जमीन लोगों की हर रोज हर दीन जा रही है तो हम यहां लोगों का जो मुद्दा था वो उठाते थे और हमारी पर दो फ नाम उस तरीका निकाला और यह छे मेने से प्रक्रिशा चल रही थी और तो आज मुझे और मिला है कि आपको पांच दिश्टिक में छे मेने के लिए यहां रहना नहीं है क्योंकि आप यहां अशानती करते हैं शस्त्र रखते हैं गुंडागिर्दी करते हैं ऐसा उसमें सबका विकास हो सबका साथ हो लगि सबकों साथ सवात करके होना चाहिए यहां के लोगों की जो पीड़ा है प्रशना है वो लोगों तंत्रों को सुनना चाहिए यह ते लकन मुसाफिर जो लोक साही में मानने वाले लोग है उनको नियाई तंत्रा पे पूरा वरोसा है और अब तक की खवरों में इतना ही बाकी खवरों के लिए देखते रही है दैनिक दिल्ली न्यूज नमस्कार